मैं एक संदे करने वाला इंसान हूँ सर आपने इस बारे में बात की थी कि हमें अपनी काभिलियत बढ़ानी चाहिए तो हम ये प्रक्रिया कैसे शुरू करें? IIT एक शुरुवात है तो आपको किस बारे में संदे है? क्या आपको भरुसा नहीं है कि इस दुनिया में काभिलियत काम करेगी? वैसे ब्रष्टा जार भी एक तरह की काभिलियत है मैं बस मजाग कर रहा था बस मजाग कर रहा था अच्छा, तो वो मजाग था तो अब मैं अपनी काभिलियत कैसे बढ़ाऊं? देखिए, मान लेजिए कि आप एक मैदान में दौड़ना चाहते है मान लेजिए, आप रेस में दौड़ना चाहते है आप 100 मीटर दौड़ना चाहते है तो अभी आपको दौड़ने पर काम नहीं करना है आपको अपनी टांगों, फेफडों और मसल्ज और हर चीज़ पर काम करना होगा, है कि नहीं? तो अगर आप एक अच्छे इंजिनियर बनना चाहते हैं, तो हाँ, इस तरह का इंस्टिट्यूट एक स्थरपन निश्चित रूप से महत्वपूर्ण है, लेकिन तमाम लोग यहां आये और गए, लेकिन उनमें से सारे बढ़िया इंजिनियर नहीं बने, हाला कि यहां सैक्डो अच्छे इंजिनियर तयार हुए होंगे, फिर भी सारे नहीं बने होंगे, सिर्फ अपने अपने नजरिये और काबिलियत और किसी भी और कारंट से, है न? तो ये institute आपके लिए जो भी कर सकता है, वो कर रहा है एक पहली चीज जो आपको करनी है, वो ये कि अपनी शारेरिक और मानसिक शमताओं को बढ़ाईए क्योंकि अगर आप एक अच्छे इंजिनियर बनना चाहते हैं, तो आपको एक चुस्त दिमाग चाहिए सिर्फ इंजिनियरिंग के डिगरी हो सकता है कि नौकरी के लिए एक पासपोर्ट हो लेकिन ये सफलता का पासपोर्ट नहीं है, है न? तो एक चुस्त दिमाग होने के लिए, जिसे इंजिनियरिंग के डिगरी बर्फ की तरह जमाईगी नहीं, आम तोर पर जब लोग डिगरी हासल करते हैं, तो वो अपने दिमाग को जमा देते हैं, वो सोचते हैं कि अब दिमाग का काम खत्म हो गया है, और अब वो इसे बाक की काबिलियत को बढ़ाने के लिए, ये बस एक व्यवस्थित प्रयास है, एक स्कूल, एक कॉलेज, एक इंसिट्यूट, उस दिशा में एक व्यवस्थित प्रयास है, क्योंकि हर इंसान खुद के लिए ऐसा नहीं कर सकता, इसलिए इंसिट्यूट होते हैं, वरना एक इंसि अगर ऐसा होना है, तो दूसरे आयाम भी हैं, जिने खोजने की जरूरत है, हाला कि आंतरिक खोशाली के ये विज्ञान और टेक्नॉलोजी, हजारों सालों से संस्कृती के मुख्य आधार रहे हैं, बतकिस्मती से, आज हम इसे कई कारणों से ज्यादतर खो रहे हैं, क्योंकि हम किसी दूसरे की नकल करना चाहते हैं, हम अपने टोपी वाले दादा की नकल नहीं करना चाहते हैं, हम दूसरे देश के हैट बेचने वालों की नकल करना चाहते हैं, इस वजए से हम उन चीजों को खो रहे हैं, जो हमें नहीं करना चाहिए, हमें इसे अपने जीवन में व बात करती है, जो यहां एक अनपढ़ व्यक्ति भी जानता है, कि आप अस्तित्व के दूसरे आयाम में विकास कर सकते हैं, अगर मैं किसी गाव में जाता हूँ, और किसी अनपढ़ किसान से बात करता हूँ, जो कुछ नहीं जानता, जिसने इस बारे में कुछ भी नहीं सुना अगर मैं उसके पास भी जाता हूँ, तो वो मुझसे ये नहीं कहेगा, कि मुझे एक सोने का घोड़ा दीजे, वो कहेगा, वो कहेगा, कि वो परम मुक्ति चाहता है, इस व्यक्ति को ये कहां से पता चला, इस धर्ती पर ऐसा कहीं और संभव नहीं है, कि एक अनपढ़ व् मौझूदा आयाम को तोड़ सकता है, और किसी दूसरी जगा जा सकता है, वो जगा जो भी हो, तो ये चीज हमारी संस्कृति में इतनी गहरी बिठाई गई थी, हमें इसे खोना नहीं चाहिए, ये सिर्फ एक सोच नहीं थी, मुक्त होने के लिए तकनीके मौझूद हैं, अ आप सिर्फ तभी इस शरीर को और इस मन को इस्तिमाल कर पाएंगे, जब आप इस से खुद की तरह बरताव न करने में सक्षम हो, ये आपके जीवन में शक्त शाली उपकरण है, इनके मन चाहे इस्तिमाल के लिए आपके पास एक बाहरी पहुँच होनी चाहिए, आप एक जबरदस्त कंप्यूटर हैं, लेकिन आप नहीं जानते की कीबोर्ट कहा हैं, तो आप यहां खरोचने लगते हैं जब कुछ समझ नहीं आता, ये वहां नहीं है, क्या आपने लोगों को देखा है, जब वो जोर देकर सोचते हैं, वो यहां खरोचते हैं, ये ऐसे काम नहीं करता इसके लिए सही दिशा में कदम बढ़ाये जा सकते हैं अगर आप चाहें तो इन्हें यहां उपलब्द कराये जा सकता है